स्वेट माटन दी पुस्तक, सफलता दी दर खुद घोलो दा लेख है, मुश्कला उद्दे फते तुसी निशाने तो खुंज गए हो, की होया? टीचा ताजे भी चमक रहे है तुसी दौर्ज पिछड गए हो, की होया? साल एलो, ताके फेर दौर्ज हे साल एसको एला, वीलर, विलकाक्स सच्चे इंसान नूँ जीवन वेच जियों जियों सूझ प्रापत हुन दी जान दी है वो मुश्कला होडी होडी कट हुन दी हैं जान ते उल्जना अस्थिर तुन्दवांग लोप हुन दी हैं जान दी हैं तो अड़ी है मुश्कल जिस हालत विच वो पैदा होई है मुख तोरते उस विच नेहित नहीं ये ता उस मनों दिशा विच नेहित हैं जिस नाल तुसीं उस हालत नाल सामना कर दे हो जेडा कामिक जुआकली अखा हुन दे हैं इक कच्ची ते अविक्सत बुद्धी वाले बालक वासते किसे कताब दे कुछ को सदारन दे आई पड़ना वी किन्नी वड़ी ते किन्नी मुश्किल समस्या बन जान दी है उतावले ते मेन दे किन्ने वी पैर देन ते इत्थों ताके किन्ने में ही नेदा हाल करंच लाग मुश्कल दी उच्ची ते दुर्लंग दिवारनू पार करन वेच निराश्चा परी उडीक वेच उकिन्नी के ने हंजू वो होंदै पामे के समस्या दी जड उना पाठांच नहीं सोगुं बालक दी अग्यांता वेच्चे इही गल जीवन दिया मुश्कलां दी सबंद जिना नाल वड़ी उमर दी बालकांदा वापेंद है ते उन्ती ते विकास वास्ते जिनानूं हल करना जा जिनाउं ते काबू पोना अत्यंत जरूरी है हर एक मुश्कल दा हल करन्दा अर्थ है होर ज्यादा तजर्बे दी प्राप्ती होर ज्यादा नीज ते निपुंता दी प्राप्ती ते दा अर्थ है एक मुलवान पाठ दी सिख्या जिस्ते नाल कामनू सफलता नाल पूरा करन्दा सुख ते अनांद प्रापत हुंदे मुश्कल दी असल शकल की है कि ये हुजी हालत दा ना नहीं जड़ी पूरी तरह समझ नहीं होंदी जी एस साच चय ते तत पहलां दे मुकाबले ज्यादा डूंगी नीज ते ज्यादा व्यापक बुद्धी दे परियोग ते निकास दी मंग करता है जी मुश्कला ना हुंदी याँ ता मनुख दी त्रकी ना हुंदी ते नाई मनुखी चरिततर परगट हुंदा नाई ये दा विकास हो सकदा संसार्च सिथलता चाजांदी ते मानवता विचारों सक्खनी हो जांदी इसले जदो अकड़ा नालवा पै ता मनुख दी ता मनुख दी ता स्वागत करना चाहिद है क्योंके दार थी है क्योंने किसे हदता के लापरवाई जमूरखता वर्ती है उन उस्तो चुटकारा पौन वास्ते ते बेतर रस्ता अपना ले समुच्ची शक्ती ते बुद्धी नुज टौन दी लोड है वोदे अंदर छुपियां शक्तियां महान सु तंतरता ते विशाल करम खेतर वास्ते बुलावा दे रहिया है कोई वी स्थिती अपने आप विच कठन नहीं हुंदी कठनाई दा कारण है उलजना विच पैके डूंगी नीज जाविच्चार फुरंदी काट स्थिती नाल निबडन समे अकल दा मार्या होना इना हालतां विच मुश्किल शकलक त्यार कर दी है इसले मुश्किल होते फते हासल करन नाल जिनना फायदा है उदी कलपना नहीं किती जा सकती मुश्कलां बिना सिर पैर दे जा अचानकी खड़ियां नहीं हो जान दियां उना दे पैदा होन दे कुझ ना कुझ कारण होन दे हां मनुखदियां लोडांच जियों जियों वद्दा होन दे वे कास दे सिदांत अनुसार, वो भी अपने आप प्यादा हुंदियां जान दिया हान। इना विच्ची उना दा महान वर्दान है। वे हारदे कुझ एहुजे रस्ते हान, जड़े लाजमी तौरते गुंजलांते उलजनांते जाके खतम हुंदे हान। इसे तरां कुझ एहुजे रावी हान, जड़े लाजमी तौरते दुख दाई उलजनां विच्चों बाहर करदन दे हान। कोई इनसान किन्नी भी बुरी तरां प्रस्थितियां दे दाइरेच केरी क्यों ना गया हुए। वो अपने आपनों सदाई उस्वेचों मुक्त कर सकता है। इनसान अपने अग्यान नाल ओकडानियां किन्याई दलदलां ते उलजनां दे किन्ने दुर्गम सोनसान जंगलांच क्यों ना पठक जावे। वो कदे भी अपना ठीक रा फेर फड़ सकते। वो सिद्धे सोखे ते सपष्ट शारा आउते मुड़के आ सकते। जेडा अकलमंदी ते सूजनाल परपूर करम दे रोशन खेतर वल ले जांदे। पर उठीक रस्ता उकडवेले हाथ होते हाथ तरके रूंदयां होयां निकम्मे बैके हासल नहीं कर सकते। कुड़दयां होयां ते फिकरांच डुबके वी उस रस्ते ते नहीं पहुंच सकता। उसनुए राइस वल्त ख्याल विच पैके वी नहीं मिल सकता। के काश होयना तो वकरी तरांदियां हालतां चुन्दा। उदा संकटता उदो ही दूर हो सकता। जदों तरक बुद्धी तो काम लवे ते ठंडे माननाल सारी हालत दा जाजजा लवे। उदी हालत दा इतकाज है कि उ माननू अपने वास्च रखे। अपने गवाज्य हुए निशाने नू प्रापत करनली सोच विचार करे। ते निरंतर बिना अराम दे मेनत करदा जाए। चिंता फिकर नालता निराशा होरवी डूंगी हो जान दिये। ते मुश्किल दा वजूद होरवी वड़ा हो जान दे। जदों ठंडे माननाल अपने कीते कमानू वेखेगा। ते उना उते सोच विचार करके कट जान ज्यादा ओखे मारगदा पता लालवेगा। जिसने उनू मौझूद्धा हालत विच लियास उटे है। इन जोनू छेती पता लग जाएगा कि उने गल्तियां किते कीतिया है। चेती उधी नजरों ना थामा उते जापेगी जित्योंने गल्त कदम चुक्या है। और उस पश्ट पता लग जाएगा कि थोड़े जे विचार सूज संजम जा संतोख नाल जे उक कम लेंदा तो उधी हालत ना हुंदी। ओए वेखन विच समरत हो जाएगा कि किस तरह उने होडी होडी अपने आपनों पुल पलेंगा विच फसाले हैं। किस तरह फैसला करन दी प्रेद, प्रौड बुद्धी ते डूंगी सूज बुज कारणों दा एक दम काया कल्प हो गया। जिस तरह ग्यानता, खुदगर्जी, मुरखता, सूज हीनता दे जरिये, मनुख दुबदा ते उलजन दा शिकार हो जन दे। उसे तरह ग्यान, आतम संजं, सूज ते अंदरूनी, नीज दे राते चलके, उस सुख दाई ते संतोख देन वड़े निशाने तक जा पहुंच दे। जेड़ा इंसाने गल जान दे, उस मुश्कलां दा सामना होसले नल करेगा। उना उत्ते हावी हुंदिया होयां बुराई विच्चों, सच्चाई दी, दुख विच्चों, सुख दी ते शांती विच्चों, शांती दी सिर्जनां कर लाएगा। मनुख दे सामने, इहुझे कोई मुश्कल नहीं आओ दी, जिसता सामना करन, ते जिसनू हराण दी, उस विच्च शक्ती ना होई। चिंता ना सिरफ व्यार्थ है, सोगों मूरकता पर या काम नहीं। इह शक्ती चे सूजबूज नूँ खुंडा कर दिया, नहीं तो वो कामच लग जान दिया है। जे ठीक तरह निबड़या जाए ता हर एक मुश्कल नूँ हल कीता जा सकता है। इसलए चिंता व्यार्थ है। फेर वी जड़ा काम नहीं कीता जा सकता। उन्हों अखानी क्या जा सकता है। वो संभव बन जान दै। इहो जी हालत विच्वी चिंता बे लोडी है। क्योंकि असंभव नाल ताल मेल बठान दा केवली कोई उपाह है। उए उदी अगे आतम समर्पन कर देना जिनू तुसी टाल नहीं सकते। जेस दैन मनुख दे मानच मानव जीवन दे निशाने बारे जानन दी बेबलता पैदा हूंँदी है। उद देन उदे ले बड़ा महत्ता परेया हूंदै। पाहमे उदा महत्ता हुन्हु सहले पता नहीं लगदा। उदी बेबलता इस गल्दी निशानी है कि उदा उदा सीन्ता आलस ते स्रीरक निकम्मेक पान दा समा बीद गया उस दिन तो विकास दे रात तुर पे आया ते जग्यासू बणन लगया उणों महज मानव पशू नहीं रहा सोगो जीवन दे स्वालानू हल करनू आसते अपने परपूर मानसिक बलनाल समने आया असल चु बुद्धी मानवी उखी है इड़ा संकट समने आउन ते जी नहीं चरोंदा ते नाई विचलत हुंदा सोगो शान्त ते अडोल होके उदा समना करते हुनो आलस ते अग्यान दा निकम्मा जीवन नहीं बताउंदा इंदरियां दा तुछ पोग नहीं पोग दा नाई मन्च उठन वाले तुंदले सुवालानू दबोंदा हुनो दे हिर्दे विच रब्बी अंश परबुद हो उठिया हुनो मन्च उठे महान काम करन देरा देनू ज्यादा देर तक मन विची नी दबाई रख सकदा हुनो दे वास्ते होरो डीक करना संभव है क्योकि उदियां मानसिक शक्तियां जाग पया हन ते करमशील हो उनले बेबल हो उठिया हन पाप दे काम विच शांती नी मिल सकदी सच जे ज्यान ही उनू सुख परदान कर सकदी हन वो मनुखी जीवन दे स्वालां ते उलजना दी तैविट जन्द है लगातार उना दा कारण समझन्दा यतन करदे जे में कोई सिखे आरती किसी ओक्खे पाठनू याद करके खुश हुन दे उसे तरहीं संसारक ओकडानू पार करके मानव हिर्दा खेड जन्दे ते जदो मनुख मानव जीवन दे गूर सुवाल दे हालला बलेंदे ते ओदा मान सिखनेरा दूर हो जन्दे ते ओदा हिर्दा पर्म अनंद प्रापत करदे सिट्टे वज्चों तुसी अपनिया मुश्कलां ते उल्जनानू अशुब जम विपता दियां सूचक ना समझो जे तुसी एंज सोचोगे ता तो अडेली अशुब हो जान गियां उनानू तुसी चंग्याई दा सूचक समझो दरसलो हान नी हो जियां ये कदे न सोचो के तुसी उना तो आख बचा सक देओ एंज नी हो सकदा उना तो बज़के निकलन दा यतन न करो क्योके एंज होना नामों के नै तुसी जित्ते की ते भी जाओ गेऊ तो आडे सामने कलो तियां होन गियां तुसी तीरच ते हिम्मत नालो उना दा मुकाबला करो मुकाबला गंबीर्ता ते शान नाल करो जे सुते तो अनु अधि कार प्रापते उना दा सामना करो उन्हाधी सारी पक्खां उत्ते विचार करो। उन्हाधी नाप तोल करो, विश्लेशन करो। उन्हाधी य sellers चोटियाँ वडियाँ गल्लानू समझा। उन्हाधी प्यानक तादा जय जलो। उन्हाधी पूरी थालो। ति फेर उना ती हमला बोल्देो। ते आखर उनानु हरा देओ, एस तरां तुसी अपने अंदर शक्ती ते प्रतिबादा विकास कर सकोगे ते नाली सुक्ते सफलता दे, उना देवी रहांचु इक रावल तो अड़िक कदम बदन लाग पैणगी, जोके पौतिक आखदी दृष्टी दा विशा नई हान। अगला लेख है, पार लोना, कि तुसी कदे फते दे जशन मनावनिया लोकानू सुनेया, मैं ता कहना शिकस्त वी उन्नी ही चंगी है, जो उसे तरां लई गई होवे, जिमें फते, वाल्ट विटमेर, पार चुकन बारे तदा असी बड़ा सुन दे पड़ देया, पर पार लो कि तुसी मानू ते ही पार लई क्यों फिर देओ, जदों के तुन बोज पार तो मुक्त होके, अपने मित्रां साथियांच, हलके ते परसन मन अलको मना फिरना चाहिद है, कोड़ी चीज एक थां तो दूजी थां लजानी होवे ता होर गल है, नहीं ता कौन होजे आदमी है जड़ा फजूली अपनी पिट होते पार लद्धी फिरेगा, कोई वी होजा इंसान नहीं जड़ा किसे पार नू हर समय अपने मुड्यां उते चुकी फिरे, तो दी पीड जा कष्ट नू आतम पीडन जा आतम ते आगदा ना दिन्दा फिरे, ता फिर तुसी क्यों अपने मनों ते बिकार बोज चुक दियो, इस तरह अपने आपनों कोस के जा आतम त्रिसकार करके इस बोज नू वदाउं दियो, तुसी अपने बोज ती अपनी अमसीपतानू इकको वारी क्यों नहीं लास उट दे, ते इस तरह खुद खुश हों दिया होया, संसार दी खुशी वादा क्यों नहीं कर दे, किसे दुखदाई बोज नू लगा तार चुकी फिर न, इहो जया काम है, जिनू उचित सिद नहीं किता जा सकता, जिवें पौतक जगत वेच कोई पार ताहीं चुकिया जा सकता है, जिवें उनू केते पचोना जरूरी हुन दे, ते वो बोज द दुखदा कारण नहीं हुन दा, उसे तरह हीं आत्मक जगत वेच ओदोई चिंतन दा पार चुकिया जान दा है, जदो कोई उच्चा उदेश सामनी हुगे, जदो उदेश प्रापत कर लिया जान दा है, ता चिंतन दा उपार भी लाके पासे राख देता जान दा, इस किसम दा पार दुखदा सोमा हुँँदी बजाए, अनांद दा कारण बन जान दे, असी ये ता कहनने हा कि कुछ सादू फकीर अपनी देनू जो तकलीफ दन दे हन, वो बिलकुल गयर लोडी इन दी ते बे मायन है, पर इन्ने सारे लोग अपने आपने आपनू जिस मानसिक तकल दे नहीं, जे कोई काम करना होवे तो उनू खुशी-खुशी करना चाहिदा है, ना कि अंदरों अंदर कुड़ देया हुए, ते रूंदियां खिजदेया हुए, पैर पैर ते कर्तव सड़े सामने आउंदे हैं, ओदो इंसानों बोजल लग दे हैं, जो दो असी उना नाल सांज नहीं पा सकते, जेडा इंसान किसे जरूरी कामनों लापरवाई नाल जां कोस्देया हुए, पुरा कर दे, ते आन चाहे सुखा जानन्दा दे ताक विचरंद है, उनू बिप्ता ते निराशा दे ठोया दे डंग सेन ले त्यार रहना चाहिदे, उनू ठकावड ते बेचेनी दे बोजनू दुगणा करके चुखन ले त्यार रहना चाहिदे, ए मेरे मन तू पले कामले जाग, तू बलंदियां ते जानले खंप फडफड़ा, तू जीवन दा गीत नमी सुर्च गा, तू सच ते पले दी, असत तू ते फते दा राग छेड, तू अपने गी दे कंडियां वेच अनांद दा मुक्ट राच, ए मेरे मन, तू मधूर सुर्च गा, तू अनू मन वेच ए तार लेना चाहिदे, जीवन वेच जो फर्ज हनुनानू पूरा करन ले, मैं खुशी ते बेग गर्जी दी पावना नाल, बड़ी लगन नाल जोट जामांगा, वा इशान कर रहे है, तो अड़े कई बोज बनेया होया है, जा तूसी इस ख्याल दे पार थले दबे जा रहे हो, मैं अपने हाथे काम लेता लिया है, ते मैं करना तो है इसी, पर दरसल है बड़ा बोजलते उकताओ काम, पर जड़ा ख्याल करो कि वा कही तो अड़ा काम बोज रहे हो, ओही तो अड़ी सुतंतरता जा मुक्ती दा पहला दार है, ते जिस कामनों तुसी स्थाइव उसी बदी जड़ समय देओ, ओही असल सोकते सफलता अपने अंदर समेटी बैठी है, तो अड़ा काम एक शीशे वांग है, जिस वेचो तुसी अपना अक्सवेख देओ ते अपने काम वेच जिड़े, रुखा पंजा नीरस्ता तो अनू नजराओं दे हान, उत वड़ी मान से खालता परच्छावा हान, जिस नाल तुसी उस कामनों कर देओ, सरा काम बारे अपनी मनों दशाच सुदार करके वेखोता से, तो अनू लगेगा के कामदा ता कटोगे जा अपने चेरे उते मुस्क्राट ले आओगे, ताकि धरपन वेच वी तो अनू खोश सूरत नजरा सकी, जे तुसी समय देओ के परमुख कामनों करना उच्चे तते जरूरी है, तो अनू पूरे मन नल करो, जे तुसी उनू मन लाके नहीं करोगे, ता बोजल हो जाएगा, खोद गर्ज पावनामानाल उसकाम दी शकल विगड़ जाएगे, जे उसकामनों करना ना ता उचे ते ते ना ही जरूरी, ताकि इसे लालसा वसो नू करना एक मूरकता परिया काम करना होएगा, जो के इंसाननों पारी उल्जनाचल जाके फसाद हैगा, तो अड चापलूस दुश्मन है, पोले इंसान तू कदी होश्चाएगा, ती सूज नाल चलेंगा, कुदरत अपनी सिर्जनानों संतुलत रखन ले, सारे प्राणियानों सब था, ती हर समय अकलमंदीवल प्रेरत कर दी रहन दी है, मूरकता ती खुद गर्जी नाल जड़ा अकलेश होंदे है, ती कश्ट पैदा होंदे है, उनुख वास्ते चंगाई सिद्ध होंदे है, क्योंकि मूनुख दी सिथल्टा ती निराशा नों दूर करके उनू सिर्डी बना देंदे, दरसल कलेश निराशा दा दुश्मन ती अकलमंदी दा संदेश वाहक है, पीड की ह अग्यानता दुख है, ती स्वारत बोज है, मंदी परेशानी अग्यानता ती स्वारत नों अपने हिर्दे ती अपने स्वार्थ तो दूर कर देओ, इस नाल तो अड़े जीवन विचो कलेश मिट जाएगा, बोज हलका करंदार थे है कि तुसी अपने मान विचो कड के उदे था, पवित्तर प्रेमनू अपना आओ, अपने हिर्देनू प्रेमनाल नको नकपार के करम वलवदू, तो अनू पता लग्येगा, तो अड़ा हिर्दा हलका हो गया है, खेड गया है, मान अपनी अग्यानता नाल अपनेले पार पैदा करलेंदे, ते अपनी सिंगासन खोलेंदी है, ता मानसिक राजविट विद्रोट कड़ा हुन्दे, संसारक पो गंच, खचे थोना, अग्यागी चल्दे, ते उदे पिछे चल्दे, पोगनल, पैदा कीता, पारी पन, ते उदे असे पीड, उन तुसी जीनू चाहो चोन सकते हो, जे तुसी पोति सकते हो, ते इस तरहां लाल सानू मान दे सिंगासन तो हटा के, मुड के बुद्धी रूं उसो ते बठा सकते हो, पोग विलासनू हिर्दे ना लौन तो पला, तुसी बुराई तो बच सकते हो, पर जे एक वरी तुसी उनू अपना लिया, फिर ता होदे पैड़े नतीजय जैनू पोग के तो ऎनू अकलाईगी? हीन विच्छारां ते स्वार्थी लालसावान अलगुनु खुते बोज होर्वी ज्यादा से हुजांद है। जे तोड़ी प्रस्थितियां उखियां हान, ता समझो इसले हान के तो अनुनादी लोड है। तो अड़े हेतले हान, ते तुसी उनादा सामणा करनले अपनी शक्तीनु वदा सकते। तो अनुन इसले उखियां लगदी हान केके तो अड़े मानवीच कमझोरी दांच है। ओधों ताके ड्रोणियां लग दियां, जदों ताके तुसी उसकमजोरीनु मन्चों कड़नी देंदें। तो अनुता खोश होना चाहिद है कि तो अड़े सामने होर बल्वान ते बुद्धी मान बनन दा शुब मौका आये। सूज दे सामने कोई वी प्रस्थिती आउखियां नहीं हुँदियां। प्रेम ते अके कुछ वी गुंजलदार नहीं। अपने बुरे हालातनु बुरापला केना बंद करू ते अपने आसे पासे दे बंदियां दे जीवन उत्ते नजर सुट्टो। इके हो जी ओ औरत हैं जीदा टबरबट हैं ते उन्हों बहुत थोड़ी तंखान अलगुजारा करना पेंदे हैं। वो अपना करदा सारा काम काज खुद कर दी हैं। करदे कपड़े तो उन्तो लाके बिमार गवंडियां दी देख पाल तक उन्हों करनी पेंदी हैं। बेगर्ज हैं। बेगर्ज हैं। मुक्त ते परसान हैं। खुशी ते बेगर्जी आपस विच डूंगे मित्तरहन। जिते प्रेम हुंदा उते कामदा पार परतीत नहीं हुंदा। इकोर औरत हैं। जुडवें परा हैं। उसे मातरा चो सुखी जा दुखी हैं। कि सारी गालदी जाड़ इंसान दे मंच नहीं गड़ी हुई। यह हालत विच नहीं। जदो एक वियक्ती तरम शास्तर दे किसी अंगदा ध्यन शुरू करदा हैं। जे मैं पतनी ते बच्चियां दा बोज अपने उते ना लगदा ता मैं बहुत वड़ा काम कर सकता सी। जे मैंनू कुछ वरी पहला इगाल पता हुंदी ता मैं कदे वयाना करदा। मेरा विश्वास है कि उस वियक्ती ने अजे तक अकलमंदी वाणाती सिद्धा सच्चा महान मारग नहीं अपनाया। क्योंकि पश्चा ताप तो वद के कोई मुरुखता नहीं। ते जिस महान काम नू करंदा वह इना चावन है उन्हों कर नहीं सकेगा। जे किसी इंसान दे दिल्च मनुक मातर ले इना प्यार है क्यों मनुकता ले महान काम करंदा चावन है तो सदा ले उस अरुक प्यार नू पर गटकीते बिना नहीं रहेगा। चाहिए उक किसे भी स्थेतीच के उना होगे। उदा कर प्रेम नल पर जाएगा। तो जित्थे वी जाएगा उदे बे गर्ज प्यार दी खुबसूर्ती मिठास दे शांती सब उदे नाल रहेंगे। उपने नेड़े दे बंदियानू खुश रख दे होयां वी सारियां चीजानू चंगा बणाओंदा चला जाएगा। जिड़ा प्यार बारतां दिखाया जांदे। पर कर्च दृष्टी गोच्चर नहीं होंदा। उप्रेम नहीं बलके प्रेम दा नाटके। कई उप देशगां ते परचारकां दा परिवारक जीवने हुजे होंदे। जिस्च खुशी दा नानिशान नहीं होंदे। उपने बच्चयानू बेहद अंडिट करदे हैं। उपरचारक खुद तो वजे होंदा शिकार होंदे हैं। उसमाई दे हैं के कारणू चड़के सुमाज कलियान दा काम कर रहे हैं। दरसलो अपने हत्थी पैदा कीते कश्टानू तार्मिक पार समझ के टोंदे हैं। सिर्फ एक महान व्यक्ती ही महान काम कर सकता है। तो जित्धे भी होएगा महान होएगा। उप किसे तरा निया प्रस्तितियां चकिर्या होया क्यों न होए। उस रेष्ट कामी करेगा। कि क्यों अपने काम दी आहम यतनू जान लगा। तो अड़े चे जिडे मानुता दी सेवा जा संपरक चाये व्यक्तियां दी सहताली इन्हें उतावले हो रहे ने। उन्हानू चाही दे कि कामों अपने करों शुरू कर। अपने जदो किसी व्यक्ति ने अपने जिन्दगी दे बहुत सारे साल पोग विलास ते विशेवासनाच गुजारी होन। ते जरूरी हो जन्दा है कि उदा संचत कीता होया पाप अंत चनू अपने पार नल परेशान करे। क्योंकि जदों ताको सुते गलतियां दा से पार नहीं जदों ताको गलतियां करन तो बाज नहीं आएगा ते नाहीं उस रेष्ट जीवन दा मारग अपना सकेगा। पर जदों ताको अपने पैदा कीते होई पाप नू इश्वर वल्लों देता होया समझ दैं। जैंज समझ दैं के वडियाई दी निशानियां जैंए के नू किस मत हालात जान दूसरे लोकाने उदे सिर्थे पादते हैं तो समझ जो के आप अपने मुरक्तानू व्यापक बना रहे हैं। अपने पापांदा पार्वदार हैं अपनी या पीडां ते दुखांच वद्धा कर रहे हैं। पर जदों इस ताथनू समझ लेगा कि ए पाप उस अपनी आखां खोलेगा कि उदा हरेक विचार ते काम उदे जीवन मंदर दे निर्मांच इट ते पत्थर दा काम देवेगा। फिर उपनी अंधरूनी नीजदा विकास करेगा। फिर उनू पता लग जाएगा कि हुन तक दे उदे काम नुक्स वाले सान। ते फिर उपव एकट ज्यादा योगता ते द्रडता नाल उनानू मुकम्मल करन्दा यतन करेगा। कष्ट देन वाला पार जीवन विच आवशक है। पर उदों तक जदों तक साड़े विच प्रेम ते सूजदा संचार नहीं हो जान्दा। सुख ते सफलता दा मंदर संकट ते अपमान आदियां बारी दिवाराशनल कर्या हुया है। ते उथे पुन्चन वास्ते ही यातरी नूहेंना दिवारानू लंके जाना पेंदे... उना बहार्वालियां दिवारांको उन्हु और थोड़ी देर ली ठेरना पेंदे... पर केवल उदों तक जदों तक उना नूहीं, आपना मंच बिठालेंद है के दुख दा सिर्फ साधन है टीचा नहीं तो अपने मन ते मन दे विचारानू कवित्तर करके उना बारलियां दिवारानू लंग के सुख ते शांती दे मंदर्च परवेश करेगा। हमेशाली दूर कीता जा सकता है। सुख में अराम प्रापत करेगा। थोड़ा थोड़ा करके पार कठा हुंदा चला जान दे होड़ी होड़ी वद्धा ही जान दे है पर पता नहीं लगता। बिना सोच विचार दियां हरकतां पारी हंकार ते लालसादी उत्पती ते बार बार अनांद मानना अप्वित्तर विचारांदा पसार कौड़े बंदन मुरुकता पर यांगल लागे चलके अने एक असे दोशांदा रूपतार लेंदी हैं। मुढ जो कुझ समय तकता एक पार मैसूस नी हुँदा पर दिन बदैने वद्धा चला जानदा है। ते एक समाई हुजय हुदा है जदो स्वारत ते कौड़े फळ λέ एकटर हो जानदे हैं। ते जीवन दी ठकावट नालहेरदा परेशान हो जानदा है। फेर ये वद्धि पिश्ट ते मधूर जीवन बिताया जा सके।